Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे भारत में पेट्रोलियम कहाँ कहाँ पे पाया जाता है और उसके साथ साथ में ही पेट्रोलियम के साथ में ही हम पेट्रोलियम के क्षेत्र तो देखेंगे ही, साथ में तेल, गैस एवं जो इसके पाइपलाइन होते हैं, क्योंकि तेल क्षेत्र जो होते हैं वहाँ से तेल को पाइप के माध्यम से जो तेल शोधन शालाएँ होती हैं यानी रिफाइनरी होती है वहाँ तक भेजा जाता है। तो पाइपलाइन को भी साथ में ही हम पढ़ेंगे और रिफाइनरी उस क्षेत्र की कौन सी है जहाँ जहाँ पर तेल का शोधन किया जाता है। इन तीनों चीज़ों को अगर हम एक साथ लेकर के चलेंगे, इसीलिए हम आज पूरे भारत का डिस्कशन नहीं करेंगे, एक एक क्षेत्र को लेकर के चलेंगे, क्योंकि हम तीन चीज़ों को एक साथ में पढ़ेंगे, क्योंकि ये एक दूसरे से जुड़ी हुई चीज़ें हैं। अगर साथ में ही आप पढ़ लेंगे तो ये ज़्यादा अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएंगी। तो देखिए, भारत में पेट्रोलियम की जब हमने बात की थी तो भारत में पेट्रोलियम आपको हमने बताया था कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, उसको एक बार यहाँ पे दर्ज करें तभी आप उसे समझ पाएंगे। तो जो पेट्रोलियम है वो हमने आपको बताया था कि मुख्य रूप से ब्रह्मपुत्र की घाटी में, ब्रह्मपुत्र घाटी, ब्रह्मपुत्र की घाटी आप इसे असम वाला क्षेत्र मान सकते हैं, वहाँ पर तेल है। उसके बाद में गुजरात के तट पे तेल है, गुजरात तट एवं इसी के साथ में राजस्थान, ये वाला एरिया है। और फिर जो है अपतटीय क्षेत्र है, अपतटीय यानी कि ऑफशोर, जिसमें पश्चिमी और पूर्वी दो अपतटीय क्षेत्र हैं। तो इसको अलग-अलग हम डिस्कस करेंगे क्योंकि साथ में हमको पाइपलाइन और रिफाइनरीज के विषय में भी डिस्कशन करना है। तो आज की इस क्लास में हम जो डिस्कस करेंगे वो ब्रह्मपुत्र घाटी पर बात करेंगे। ब्रह्मपुत्र घाटी में तेल कहाँ कहाँ पर पाया जाता है। तो पहले इन तीनों लोकेशन को आप मैप पे समझ लीजिए एक ही बार में, उसके बाद एक एक पे हम बात करेंगे। ये देखिए आपका गुजरात का एरिया है इस तरह से, ये राजस्थान, ये आपका हो गया इंडिया, इस तरह से पेनिनसुलर इंडिया, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और नेपाल, ऊपर इंडिया है इस तरह से। यहाँ इतने से हमारा काम चल जाएगा क्योंकि यहीं पे तेल प्राप्त होता है, ऊपर हम जम्मू कश्मीर वगैरह को नहीं बना रहे। तो देखिए, सबसे पहले आप ब्रह्मपुत्र घाटी को समझें। तो यहाँ पर आपको पता है ये ब्रह्मपुत्र नदी इंटर होती है यहाँ से, चीन से आती है ब्रह्मपुत्र नदी और ये असम में होते हुए बांग्लादेश में चली जाती है। तो ये जो घाटी है, ये जो ब्लैक कलर से हम शेडिंग कर रहे हैं, ये है ब्रह्मपुत्र की घाटी। ये क्या है? ब्रह्मपुत्र घाटी। ब्रह्मपुत्र की घाटी। यहाँ पर पेट्रोलियम पाया जाता है और पेट्रोलियम में हमने बताया कि दो प्रकार के क्षेत्र होते हैं। एक होता है जो समुद्र के अंदर होता है, उसको बोलते हैं ऑफशोर यानी अपतटीय। तो ये किस प्रकार का क्षेत्र है? जो असम का क्षेत्र है ये ऑनशोर है, यानी कि ये अप जो है अभितटीय है। ये दोनों अभितटीय हैं, ये वाला इलाका अभितटीय है और ये वाले में अपतटीय होते हैं। तो ब्रह्मपुत्र की घाटी वहाँ पढ़ेंगे। अब दूसरी चीज़ है गुजरात तट एवं राजस्थान। तो देखिए गुजरात तट की जो बात की जा रही है वो ये इलाका है, ये गुजरात के तटवर्ती जो क्षेत्र हैं यहाँ पर भी पेट्रोलियम पाया जाता है, तो इसको कहते हैं गुजरात तट। ये हो गया आपका गुजरात तट, यहाँ पेट्रोलियम पाया जाता है, गैस और पेट्रोलियम, वहाँ भी गैस पाई जाती है, यहाँ भी गैस और पेट्रोलियम पाई जाती है। एवं राजस्थान, तो राजस्थान में ये इलाका जो है ये आपका राजस्थान का इलाका हो गया जहाँ पर आपकी पाई जाती है पेट्रोलियम। तो तीन ऑनशोर हैं, यानी कि ये स्थल पर हैं, ऑनशोर इलाके हैं। गुजरात तट एवं राजस्थान को एक साथ पढ़ेंगे, ब्रह्मपुत्र घाटी को हम अलग से डिस्कस करेंगे आज की क्लास में। अब जो तीसरा बचता है अपतटीय, तो अपतटीय को हम बाद में आपको डिटेल में बताएंगे। अपतटीय का मतलब है यहाँ समुद्र के अंदर, यहाँ पर इस तरह से जो इलाके जो समुद्र के अंदर पाए जाते हैं इनको कहते हैं अपतटीय। अपतटीय यानी कि ऑफशोर, ऑफशोर इलाके। और ये सब ऑनशोर हैं। ये कौन से हैं? ऑनशोर, ये तीनों, क्योंकि ये धरती पर है, बीच में है यानी तट पर है, और ये तट के बाहर हैं। तो इस तरह से ये जो एरिया है ये गैस एवं पेट्रोलियम के लिए जाना जाता है। अब एक एक को डिस्कस करने का मेरा जो लॉजिक है वो ये है कि जब हम आज ब्रह्मपुत्र घाटी के बात करेंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कौन-कौन से पेट्रोलियम के क्षेत्र हैं, यानी कौन-कौन से क्षेत्र से पेट्रोलियम निकाला जाता है। उसके साथ-साथ में ही हम देखेंगे कि यहाँ पर इस क्षेत्र के पेट्रोलियम को साफ करने के लिए कौन-कौन सी तेल शोधन शालाएं यहाँ पर प्रमुख रूप से जो इम्पोर्टेंट है स्थापित हैं। अब इन तेल क्षेत्रों से इन रिफाइनरी तक तेल ले जाने के लिए तेल एवं गैस की पाइपलाइनें भी बिछाई जाती हैं, तो वो पाइपलाइनें कहाँ-कहाँ से होके कहाँ तक बिछाई गई हैं, ये भी आपके सिलेबस में इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो आज ब्रह्मपुत्र की घाटी में हम तीनों चीज़ को डिस्कस कर लेंगे। इसको आप ऐसे बना लीजिए क्योंकि ये एक ओवरव्यू हो गया आपका कि पेट्रोलियम कहाँ कहाँ पर पाया जाता है। ये क्या चीज़ है? ये है पेट्रोलियम। अगर आपको एक ही बार में दिखाना हो कि इंडिया में पेट्रोलियम कहाँ कहाँ पे है, तो बहुत आराम से आप राजस्थान का ये वाला इलाका, ये गुजरात तट वाला इलाका और ये असम का जो असम की घाटी है वो दिखा सकते हैं। और ये अपतटीय में दोनों तरफ के, यानी अरब सागर में और बंगाल की खाड़ी के क्षेत्र में, यहाँ कृष्णा और गोदावरी का जो डेल्टा बेसिन है उस क्षेत्र में दिखा सकते हैं। तो ये फिगर आप बना लीजिए। इसके बाद में हम देखते हैं कि ब्रह्मपुत्र की घाटी को डिटेल में हम पढ़ेंगे। ब्रह्मपुत्र की घाटी हेडिंग रहेगी ब्रह्मपुत्र की घाटी में पेट्रोलियम क्षेत्र, पेट्रोलियम क्षेत्र। देखिए कौन-कौन से पेट्रोलियम क्षेत्र हैं ब्रह्मपुत्र की घाटी में। तो इस मैप को हम मिटा रहे हैं। अब जो हम मैप बनाएंगे वो सिर्फ इधर का ही पूर्वोत्तर का भारत का इलाका बनाएंगे। आपको हर प्रकार से मैप बनाना जरूर ही आना चाहिए। देखिए इस तरह से आप बना लीजिए। ये सिक्किम हो गया आपका, ये भूटान का इलाका हो गया, फिर इस तरह से अरुणाचल प्रदेश है और ऐसे आप देखते हैं यहाँ पे मिजोरम है, त्रिपुरा, और ये नेपाल, और ये आपका इधर का इंडिया हो गया। ये आपका सिक्किम के बाद का इधर का पूर्वोत्तर भारत बन गया। इसी में ये जो एरिया है ये आपका है ब्रह्मपुत्र की घाटी। ब्रह्मपुत्र नदी यहीं से अरुणाचल प्रदेश से इंटर होती है, असम होते हुए, और इस तरह बांग्लादेश में आ जाती है। ये बांग्लादेश का एरिया है। तो यही तो ब्रह्मपुत्र की घाटी है जो भारत में पड़ती है। ब्रह्मपुत्र के बेसिन जो है वो यही है। तो इसमें पेट्रोलियम पाया जाता है। अब एक विशेष बात हमने आपको बताई थी कि भारत में सबसे पहला पेट्रोलियम का क्षेत्र जो खोजा गया वो ब्रह्मपुत्र में खोजा गया, यानी ब्रह्मपुत्र की नदी के आसपास के क्षेत्र में। तो इसकी पहली विशेषता यह है कि ये सबसे पुराना, सबसे पुराना भारत का भारत का पेट्रोलियम क्षेत्र है, पेट्रोलियम क्षेत्र है सबसे पुराना। आपको हम बता चुके हैं कि यहीं पर माकूम क्षेत्र है, यहाँ डिगबोई के पास में, यहीं पर सबसे पहले तेल खोजा गया था। उस तेल को डिगबोई जैसे क्षेत्रों से निकाला जाता था और आज़ादी तक यही एक क्षेत्र था असम वैली, जहाँ से तेल निकाला जाता था। आज़ादी के बाद में जो और हमने क्षेत्र भी बताए थे वो सब आज़ादी के बाद में डेवलप किए गए हैं। अंग्रेज़ों के समय में सिर्फ यही एक क्षेत्र था, यहीं से निकाला जाता था पेट्रोलियम। तो ये सबसे पुराना भारत का पेट्रोलियम क्षेत्र है। अब इस क्षेत्र में आपको देखना यह है कि कहाँ-कहाँ पर पेट्रोलियम के कौन-कौन से प्रमुख क्षेत्र हैं। तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको एक क्षेत्र मिलेगा डिब्रूगढ़, ये है डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़। डिब्रूगढ़ के पास में ही आपको मिलेगा डिगबोई, यह है डिगबोई। डिगबोई के बाद में आप देखोगे तो आपको मिलेगा नाहरकटिया, नाहरकटिया। और इसके बाद में आप देखोगे नाहरकटिया के बाद में आपको एक क्षेत्र और मिलेगा हुगरीजन, हुगरीजन। और फिर आप देखोगे आपको मिलेगा शिवसागर, शिव सागर। ये सभी असम में क्षेत्र हैं डिब्रूगढ़ और आपको मिलेगा रुद्रसागर, रुद्र सागर। ये क्षेत्र कौन सा है? ये लखीमपुर का क्षेत्र है पूरा, लखीमपुर, लखीमपुर। ये प्रमुख प्रमुख आपके असम के क्षेत्र में तेल के कुएं हैं। देखिए कौन कौन से हैं प्रमुख रूप से जो जानने हैं आपको विशेष करके। एक तो डिगबोई, डिगबोई बहुत पहले से डिगबोई में निकाला जा रहा था, उन्नीस सौ तिरपन तक डिगबोई ही एक ऐसा क्षेत्र था जहां से पेट्रोलियम का निष्कर्षण किया जा रहा था। दूसरा एक बहुत फेमस क्षेत्र है नाहरकटिया, डिगबोई के पास में ही स्थित है, ये सभी असम में है नाहरकटिया। और इसके बाद में आप देखोगे एक क्षेत्र है हुगरीजन, हुगरीजन ये, और शिवसागर, शिवसागर, रुद्रसागर, लखीमपुर, डिब्रूगढ़, ये हमने आपको क्षेत्र बताए। ये सब डॉट आपको यहीं पे लगाने हैं, ये असम में है। ये कहलाती है दिहंग की घाटी, यहीं पर दिहंग रिवर है ना, तो दिहंग की घाटी का क्षेत्र है। और यहाँ पे है सुरमा घाटी, यानी कि इसको दो पार्ट में बांटा गया है। अब यहाँ पर सुरमा घाटी जो है, यहाँ पर भी तीन कुएं हैं विशेष करके, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, ये तीन कुएं हैं। तो इसमें देखिए, ये जो पहला है ये है पथरिया, इसका नाम है पथरिया, पथरिया। और ये जो दूस इसके बाद में है ये है बदरपुर, ये कौन सा है? बदरपुर। और ये तीसरा है मसीमपुर, मसीमपुर। ये जो तीन हैं जो हमने ब्लू से बनाए, ये तीन अलग इसलिए बनाए यहाँ पर क्योंकि ये तीन जो है सुरमा वैली में है। यहाँ पर जो भाग है इसको कहते हैं सुरमा घाटी। पथरिया जो है ये बॉर्डर पे है, बिल्कुल बांग्लादेश और यहाँ सुरमा वैली के बॉर्डर पे असम के। तो ये जो है आपका है पथरिया, ये है बदरपुर और फिर है मसीनपुर, मसीमपुर। तो ये तीनों कहलाते हैं सुरमा घाटी। ये तीनों किस घाटी में है? ये है सुरमा घाटी, सुरमा घाटी या सुरमा वैली। और ये जो है असम की घाटी में है या दिहंग वैली आप कह सकते हो। तो यहाँ से लेकर के, यानी कि दिहंग घाटी से लेकर के सुरमा घाटी तक का जो क्षेत्र है ये लगभग 1300 किलोमीटर का एरिया है। यहाँ से लेके यहाँ तक 1300 किलोमीटर के एरिया में पेट्रोलियम के भंडार पाए जाते हैं। अब पेट्रोलियम के भंडार में आपको हमने जो मुख्य मुख्य तेल क्षेत्र या तेल के कुएं बताए हैं, ये आपको मैचिंग के लिए दिए जाते हैं। पूछा जाता है सीधे डायरेक्ट कि बदरपुर, पथरिया ये तेल के कुएं क्षेत्र कहाँ पर स्थित हैं, तो ये सब सुरमा वैली में है। यह क्वेश्चन आपसे किया जाता है कि सुरमा वैली किस लिए प्रसिद्ध है, तो सुरमा वैली पेट्रोलियम क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है। और सुरमा वैली के तीन कुएं बदरपुर, पथरिया और मसीमपुर ये बहुत फेमस हैं, इनको कतई आप भूलिएगा नहीं, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से सुरमा वैली। अब इधर आ जाएंगे असम वैली। असम वैली में आपके जो सबसे फेमस है वो आपको ये चार तो कतई नहीं भूलने हैं, डिगबोई, नाहरकटिया, हुगरीजन और शिवसागर। ये चार वेरी इंपॉर्टेंट हैं। बाकी डिब्रूगढ़, रुद्रसागर और लखीमपुर के क्षेत्र भी पेट्रोलियम यहाँ से भी निकाला जाता है। तो इतने आपको यहाँ पर याद रखने हैं और ये तीन। तो ये है पेट्रोलियम के क्षेत्र। अब इनके विषय में कुछ और भी पॉइंट हैं जो आपको जानने हैं, जो खास खास हैं उनके विषय में, जैसे कि डिगबोई। यहाँ पर टोटल तो आप सब लिखोगे ही, लेकिन कुछ हम जो आपको बता रहे हैं कि इस क्षेत्र के तेल क्षेत्र, तेल क्षेत्र। पहला है डिगबोई। डिगबोई ये डिब्रूगढ़ में है। ये कहाँ है? डिब्रूगढ़ में स्थित है। ये हमने बताया ना डिब्रूगढ़ क्षेत्र है, उसी क्षेत्र में ये डिगबोई नाम का एक क्षेत्र है। तो ये भी जो है डिब्रूगढ़ में स्थित है। और यहाँ पर एक डिगबोई, डिगबोई रिफाइनरी है, रिफाइनरी, डिगबोई रिफाइनरी यहाँ पर स्थित है और ये देश की सबसे पुरानी रिफाइनरी है। ये क्या है? भारत की प्रथम, भारत की प्रथम रिफाइनरी, तेल साफ करने वाली जो फैक्ट्री है, जो कारखाना है, वो डिगबोई में सबसे पहले लगाया गया। और ये डिगबोई है कहाँ, किस प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो ये आता है असम में। असम में ही, ये सब असम में है। जितने भी हमने बताए ये सब असम में ही है, ये भी असम में ही है। प्रदेश के हिसाब से देखेंगे तो ये सब असम में है। असम में ही इसको सुरमा घाटी में तीन अलग हमने बनाए हैं। अब दूसरा जो आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट है वो है नाहरकटिया। नाहरकटिया। अब अगर आपसे क्वेश्चन कर दिया जाए कि डिगबोई से जो तेल निकाला जाता है वो कहाँ पे रिफाइन किया जाता है, तो जब वहाँ पर रिफाइनरी है तो डिगबोई रिफाइनरी में ही उसको साफ किया जाता है। जो दूसरा क्षेत्र है नाहरकटिया, ये भी असम में ही है। ये भी कहाँ है? ये भी असम में है। और यहाँ की विशेषता ये है कि यहाँ पर तेल प्लस गैस, प्राकृतिक गैस, दोनों चीज़ें नाहरकटिया में मिलती हैं। ये नाहरकटिया क्षेत्र है, मैप पे आप देख रहे हो ये वाला। यहाँ पर तेल भी निकलता है यानी पेट्रोलियम, और प्राकृतिक गैस भी। अक्सर जहाँ जहाँ पेट्रोलियम होता है वहाँ पर प्राकृतिक गैस भी पाई जाती है। तो नाहरकटिया में गैस भी निकाली जाती है। और यहाँ पर जो ये तेल एवं गैस निकाला जाता है इसको कहाँ शोधित किया जाता है? तो देखिए इसके लिए दो शोधन हैं। एक तो आपका नूनमती है गुवाहाटी में, नूनमती, और एक यहाँ बिहार में है बरौनी, बरौनी तेल शोधनशाला बिहार में है। तो यहाँ से पाइपलाइन बिछा करके इसको बरौनी तक लाया जाता है। नूनमती गुवाहाटी में है, वहाँ भेजा जाता है। अभी पाइपलाइन के विषय में हम बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर आप दर्ज करें इस चीज़ को कि नूनमती, नूनमती यानी गुवाहाटी, गुवाहाटी एवं बरौनी, ये तो असम में ही हो गया। और बरौनी कहाँ है? बिहार, बिहार प्रदेश में। यानी कि पूरा यहाँ पूरा असम पार करते हुए यहाँ वेस्ट बंगाल पार करके बिहार में तेल ले आते हैं, इतनी दूर तक इसको ट्रांसफ़र करते हैं पाइप के माध्यम से। तो यहाँ का जो तेल है वो नूनमती एवं बरौनी बिहार रिफाइनरी भेजा जाता है, रिफाइनरी में भेजा जाता है। अभी हम बात करेंगे कैसे भेजा जाता है, कौन सी पाइपलाइन है, उन सब पे हम बात करेंगे। लेकिन आपने डिगबोई के विषय में जाना कि ये सबसे पुराना एक कुआं है, सबसे जो पुराने क्षेत्र हैं उनमें से है, डिब्रूगढ़ में है, और इसके लिए तो अलग से एक डिगबोई में रिफाइनरी स्थापित ही है। लेकिन जो नाहरकटिया है, नाहरकटिया में तेल और गैस इसको जो है दो जगह भेजा जाता है। ये दोनों रिफाइनरी के नाम हैं। एक तो वहीं पर आपकी गुवाहाटी में है नूनमती या गुवाहाटी रिफाइनरी इसको बोलते हैं, और दूसरी है बरौनी तेल शोधनशाला, ये बिहार में है। यहाँ नाहरकटिया असम में है और यहाँ बिहार कहीं पड़ेगा आकर के आपका ये पूरा एरिया पार करके एक पाइपलाइन आती है। एक हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा एरिया ये पड़ता है, करीब बारह बारह सौ किलोमीटर ये पाइपलाइन बिछाई गई और ये भारत में सबसे पहली पाइपलाइन थी, इसको बिछाया गया था। तो नाहरकटिया हो गया। इसके बाद देखिए, इसको नोट करते रहेंगे साथ में। अब देखिए अगला जो तेल क्षेत्र है, क्योंकि कुछ खास खास चीज़ें हैं वो आपको जानना ज़रूरी है इन क्षेत्रों के विषय में। इस मैप को ऐसे ही आप बना लीजिए। तीसरा देखिए, तीसरा है हुगरी जन। हुगरी जन, इसको जो है एक पूरा नाम इसका है मोरान हुगरी जन, मोरान हुगरी जन। और यहाँ से भी बरौनी तेल भेजा जाता है, बरौनी रिफाइनरी। यानी कि हुगरी जन का तेल भी कहाँ जाता है? बरौनी। यानी कि पाइपलाइन जो बिछी हुई उसी के माध्यम से यहाँ का तेल भी वहीं जाता है। इसके बाद देखिए शिवसागर है, शिवसागर, रुद्रसागर, ये सभी तेल क्षेत्र जो है पाए जाते हैं। इतने हमने आपको इम्पोर्टेंट बता दिए। और इस क्षेत्र का जो हमने बताया सुरमा वैली, सुरमा घाटी, और सुरमा घाटी में तीन जो है क्षेत्र हैं, एक है पथरिया, पथरिया, एक है बदरपुर, और एक है मसीमपुर। मसीमपुर। ये तेल के तीन क्षेत्र कहाँ पे मिल रहे हैं? सुरमा घाटी में मिल रहे हैं। ये बार बार मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ ताकि चीज़ें दिमाग में आपके फिट हो जाए। इस मैप को दिमाग में बिल्कुल फिट करिए कि डिगबोई, नाहरकटिया, हुगरीजन, शिवसागर, उधर ऊपर आप देख रहे हैं डिब्रूगढ़, रुद्रसागर और लखीमपुर, और ये तीन सुरमा घाटी के क्षेत्र हैं। तो ये तीन क्षेत्र सुरमा घाटी में हैं। देखिए कुछ यहाँ पर, कुछ यहाँ पर जो आपका त्रिपुरा है, त्रिपुरा में भी पाया जाता है। त्रिपुरा, त्रिपुरा में जो क्षेत्र हैं वो हैं मामुन भाग, मामुन भाग, ये क्षेत्र है मामुन भाग त्रिपुरा में। और, और इसके अलावा कौन से हैं? बारामुरा देवतामुरा, बारामुरा देवतामुरा, ये क्षेत्र भी जो है त्रिपुरा में है। कभी आपको मैचिंग के लिए दिया जा सकता है कि जो है मामुन भाग क्षेत्र कहाँ पाया जाता है या बारामुरा देवतामुरा। तो बारामुरा देवतामुरा त्रिपुरा से रिलेटेड हैं और बाकी जितने भी हमने बताए ये सब असम से रिलेटेड हैं। एक अगर अरुणाचल प्रदेश का एक क्षेत्र का नाम भी आप लिखना चाहो, त्रिपुरा की हेडिंग डाल के ये आप लिख दीजिएगा त्रिपुरा। त्रिपुरा में एक ही आप लिख लीजिए मामुन भाग और अरुणाचल प्रदेश। ये इंपॉर्टेंट नहीं है उतना क्योंकि सब ज़्यादातर जो असम वाले हमने बताए हैं ये ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपके नोट्स में रहेंगे, कभी आपको मैचिंग के लिए अचानक से आ सकता है सामने, तो अगर एक बार आपने स्टडी किया होगा तो वो चीज़ क्लिक हो जाएगी, आप ऑप्शन को पकड़ ले जाओगे। तो अरुणाचल प्रदेश का एक तेल क्षेत्र जो है आप याद रखिए कुमचाई, कुमचाई अरुणाचल प्रदेश में है। तो ये हो गए आपके पेट्रोलियम के इलाके। अब यहाँ पर जो है रिफाइनरी, उनको देखें। सभी रिफाइनरी यहाँ की जो इस क्षेत्र के जितना भी तेल है उसको शोधित करती हैं, तो वो कौन-कौन सी हैं इस क्षेत्र की रिफाइनरी। देखिए हम पूरे ऑल इंडिया की बात नहीं करेंगे, हम जिस क्षेत्र को उठाएंगे उसी क्षेत्र की रिफाइनरी और पाइपलाइन साथ में पढ़ लेंगे, जिससे आप को रिलेट कर पाओगे चीज़ों को और ज़्यादा समय तक चीज़ें बनी रहेंगी। तो यहाँ पे कौन-कौन सी रिफाइनरी है वो देखिए आप इस इलाके में। रिफाइनरी यानी तेल शोधन शालाएँ, तेल शोधन संयंत्र, संयंत्र तो देखिए, एक तो हमने आपको बताया कि डिगबोई में है। अब इस मैप को हम मिटा देंगे ज़रा, यानी कि यहाँ पर हम अब इन तेल क्षेत्रों का नाम मिटा देंगे। इस मैप को आपने बना लिया होगा। अब एक दूसरा मैप बनाइए वहीं पास में ही, उसके नीचे एक दूसरा मैप बनाइए और उस पर जो है अब सिर्फ तेल शोधन कारखाने बनाएंगे आप और पाइपलाइन बनाएंगे। ऐसा ही एक मैप फिर से ड्रा कर लीजिए इस तरह से। अब यहाँ पर हम बनाएंगे तेल शोधन कारखानाएं। तो देखिए, एक है डिगबोई, डिगबोई, डिगबोई हमने बताया कि सबसे पुराना है डिगबोई। दूसरा है नूनमती, नूनमती, इसको बोलते हैं गुवाहाटी, यानी गुवाहाटी में है, इसको गुवाहाटी रिफाइनरी भी बोला जाता है। तीसरा है बोंगाई गांव, बोंगाई गांव। और चौथा है नुमालीगढ़, नुमालीगढ़। और ये सभी, ये चारों के चारों जो हैं ये असम में हैं। ये कहाँ है? असम में। ये चारों असम में हैं। इसके अलावा जो पांचवा आपको जानना है वो है बरौनी। बरौनी ये बिहार में है। और छठा आपको जानना है हल्दिया, हल्दिया ये पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम। ये छह जो है रिफाइनरी तेल शोधन शालाएं इस क्षेत्र में काम कर रही हैं। डिगबोई, नूनमती, बोंगाई गांव, नुमालीगढ़, बरौनी और हल्दिया। ये छह मैप पर आप देख लेंगे, बिल्कुल आपको याद हो जाएगा, कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं है, बहुत आसान है। देखिए यहाँ पर है डिगबोई, ये आपकी है डिगबोई, इसको ऐसे बनाएं, तेल शोधन कारखाने को ऐसे बनाएं, ये है डिगबोई। और यहीं पर है आपकी नुमालीगढ़, ये आपकी है नूनमती, और यहाँ पर है आपकी बोंगाई गांव। सभी उसी तरह देखिए लाइन के लाइन बनी हुई है। ये आपकी हो गई डिगबोई, नाम भी लिख लें, ये आपकी कौन सी हो गई? डिगबोई।
ये रिफाइनरी बना रहे हैं डिगबोई, और ये है नुमालीगढ़, नुमालीगढ़। ये है आपकी नूनमती, नूनमती। ये है बोंगाई गांव, बोंगाई गांव। बहुत तेल यहाँ पर प्राप्त हो रहा है और बहुत पहले से प्राप्त हो रहा है, इसीलिए देखिए लाइन के लाइन असम में रिफाइनरी लगी हुई है। डिगबोई तेल शोधन कारखाना, नुमालीगढ़, नूनमती गुवाहाटी में, बोंगाई गांव, ये सभी असम में है। और फिर यहाँ पार करते हुए चले आइए आप बिहार में, ये आपका आ जाएगा बिहार, और ये है यहाँ पर आपकी बरौनी, बिहार में है बरौनी। ये कहाँ है? बिहार में। मैप पे आप लोकेट करिएगा बिहार में। और यहाँ वेस्ट बंगाल, ये पश्चिम बंगाल है इधर, यहाँ कलकत्ता के बाद में आपको यहाँ नदी में जो हुगली नदी है, यहाँ पर आपको एक मिलेगा हल्दिया। हल्दिया जो बंदरगाह है वहीं पर एक रिफाइनरी भी है हल्दिया में, तो ये हल्दिया में है। और अगर उड़ीसा की तरफ आप जाओगे तो उड़ीसा में आपको एक मिलेगी पारादीप, अभी नई बनी है पारादीप। पारादीप कहाँ है? उड़ीसा में, उड़ीसा। और हल्दिया जो है वेस्ट बंगाल में है ये। तो ये रिफाइनरी है एक, यहाँ और लिस्ट नोट कर लीजिए आप, पारादीप को भी लिख लीजिए, कुछ भी कठिन नहीं है, घबराइए नहीं। आपको ये लग रहा होगा बहुत से नाम लिख गए, कुछ भी नहीं, मैप पे आप देखिए बहुत इजी है, बहुत आसानी से आप इसको समझ सकते हैं, याद कर सकते हैं। डिगबोई तेल क्षेत्र है तो डिगबोई में डिगबोई नाम की एक रिफाइनरी भी है। यहाँ पर आपने देखा था एक नाहरकटिया और जो है हुगरीजान, ये सब तेल क्षेत्र हैं। तो यहाँ पे एक नुमालीगढ़ रिफाइनरी लगी हुई है, एक नूनमती है, एक बोंगाई गांव है, एक यहाँ सिलीगुड़ी के और आगे सिलीगुड़ी होते हुए पाइप आती है, यहाँ पर आप देखोगे बरौनी, बरौनी बिहार में आप आ गए। और इधर वेस्ट बंगाल में आप देखोगे हल्दिया पोर्ट है और पारादीप भी पोर्ट है, पारादीप में भी रिफाइनरी है, हल्दिया में भी रिफाइनरी है। पारादीप वाली सरकारी रिफाइनरी ये अभी सभी सरकारी हैं, यानी सार्वजनिक क्षेत्र की हैं, और ये सबसे नई है। पारादीप का उद्घाटन अभी जो है 2016 में किया गया, हालांकि इसका उत्पादन कुछ इकाइयों का पहले से ही शुरू हो गया था, लेकिन पूर्णतः पूरी तरीके से 2016 में काम करना पारादीप ने शुरू किया है। ये भी एक रिफाइनरी है ओडिशा में। तो अब देखिए ये हमने सभी लिख ली यहाँ पर। अब यहाँ पर तेल भी हमने आपको बताया कि किन-किन तेल क्षेत्रों से तेल यहाँ भेजा जाता है, तो उसके लिए पाइपलाइन है। अब पाइपलाइन देखिए, पाइपलाइन, अगली हेडिंग डाल दीजिए पाइपलाइन। तो यहाँ पर जो सबसे प्रमुख पाइपलाइन है, फिर उसके कुछ ब्रांचेज हैं, तो सबसे प्रमुख पाइपलाइन जो है उसको बोलते हैं नाहरकटिया नूनमती बरौनी पाइपलाइन। नाहरकटिया, देखो यहाँ पर नाहरकटिया नाम का एक आपको हमने बताया था तेल का कुआं है, पिछले वाले मैप में देखिए नाहरकटिया, नाहरकटिया और नूनमती और बरौनी, इस पाइपलाइन का नाम क्या है? पहली पाइपलाइन है उसका नाम है नाहरकटिया, नाहरकटिया नूनमती बरौनी पाइपलाइन, ये है पाइपलाइन का पूरा नाम ये है, नाहरकटिया से लेके नूनमती, नूनमती से आगे बरौनी। अब ये कैसे पाइपलाइन आती है इसको इसी मैप पे हम ड्रा कर देते हैं, आप समझ लेंगे। देखिए नाहरकटिया से ये चलती है पाइपलाइन और इस तरह से ये नूनमती होते हुए, नूनमती बोंगाई गांव होते हुए यहाँ पे आपका पड़ जाएगा सिलीगुड़ी, सिलीगुड़ी, सिलीगुड़ी होते हुए ये पाइपलाइन जो है आपके बिहार में आ जाती है और ये आ गई बरौनी। और बरौनी से और आगे इसको विस्तृत किया गया है कानपुर तक। बरौनी से आगे इसको कहाँ तक पहुँचा दिया गया है? कानपुर तक। कानपुर। अब कानपुर में अभी तेल शोधन कारखाना नहीं है, इस तरह का नहीं बनाया। कानपुर तक ये पाइपलाइन बिछाई गई है। ये जो डॉटेड हमने बनाया ये पाइपलाइन है। ये प्रारंभ कहाँ से होती है? प्रारंभ बिंदु है नाहरकटिया। ये कौन सी जगह है? नाहरकटिया। बाद में इसको जोड़ दिया गया, ऐसा ना सोचिएगा कि नाहरकटिया तक ही है, शुरुआत यहाँ से की गई थी, बाद में इसको डिगबोई से भी जोड़ दिया गया है। इसकी शाखाएं हर एक तेल क्षेत्र तक जोड़ी गई हैं, प्रमुख शाखाओं को भी हम बताएंगे। तो नाहरकटिया से ये पाइपलाइन शुरू होती है और नूनमती, बोंगाई गांव, सिलीगुड़ी होते हुए ये बरौनी तक आती हैं और बरौनी से आगे इसको उत्तर प्रदेश में कानपुर तक विस्तारित किया गया है। और बरौनी से ही एक और शाखा इसकी निकाली गई है जो हल्दिया जाती है, जो कहाँ जाती है? हल्दिया। एक शाखा बरौनी से हल्दिया भी पहुंचा दी गई है। बीच में इसके स्टॉपेज हैं जहां से और भी इसकी शाखाएं निकाली गई हैं। जैसे स्टॉप का क्या नाम है, यहाँ पर एक स्टॉप है इसमें, जहाँ से इसकी एक और ब्रांच जो है खोली गई है। ये है राजबंध, राजबंध। राजबंध से इसकी दो शाखाएं कर दी गई, एक हल्दिया गई और एक गई मौरी ग्राम, मौरी ग्राम। तो ये है मुख्य पाइपलाइन। इसका नाम क्या है? नाहरकटिया नूनमती बरौनी पाइपलाइन। और उसके बाद में इसकी शाखाएं कौन सी हैं? बरौनी से एक शाखा जाती है कानपुर, बरौनी से एक शाखा राजबंद होते हुए हल्दिया जाती है और राजबंद से इसकी एक ब्रांच मौरी ग्राम तक जाती है। ये आपकी पाइपलाइन है। ये सबसे पहली पाइपलाइन है जो नाहरकटिया से बरौनी तक बनाई गई थी। ये भारत की सबसे पहली एक पाइपलाइन है। इसके विषय में क्या आपका पॉइंट है? ये जो है भारत की प्रथम तेल एवं गैस पाइपलाइन है। पाइपलाइन ऐसे ही मैप पे ड्रा कर लीजिए आप। और ये छोटी बड़ी अठहत्तर नदियों को पार करती है, अठहत्तर नदी पार करती है। ये बहुत लंबी पाइपलाइन है, सबसे लंबी नहीं है भारत की, ऐसा मत सोच लीजिएगा कि ये सबसे लंबी पाइपलाइन है। ये जो है ग्यारह सौ सड़सठ किलोमीटर है टोटल यहाँ तक, जो मेन है ये बरौनी तक, नाहरकटिया से बरौनी तक। ये जो है पहले बनाई गई थी यहाँ नूनमती तक, उसके बाद में इसको बरौनी तक विस्तार किया गया है दो टुकड़ों में। लगभग जो है 400 किलोमीटर के आसपास ये है और 700 से ऊपर किलोमीटर इधर है, तो सात चार ग्यारह सौ सड़सठ किलोमीटर ये टोटल जो है पाइपलाइन नाहरकटिया से बरौनी तक है। फिर इसका आगे विस्तार है कानपुर तक और इधर ये हल्दिया तक। तो ये हमारे इस क्षेत्र के आपसे मैचिंग करने के लिए दिया जाता है कि ये रिफाइनरी किस प्रदेश में आएगी। तो इधर हमने देखिए चार आपको रिफाइनरी बताई हैं जो असम में है और एक ये बरौनी है बिहार में। मथुरा रिफाइनरी कहाँ है? मथुरा रिफाइनरी उत्तर प्रदेश में है। और मथुरा रिफाइनरी में इधर से तेल नहीं जाता है, इधर का तेल अभी मथुरा रिफाइनरी में नहीं जाएगा। मथुरा में इधर जब हम गुजरात की तरफ से जो तेल निकालेंगे, गुजरात और राजस्थान तरफ से, उसको मथुरा की तरफ भेजेंगे। तो अभी बरौनी तक आएंगे और इसके बाद ये सप्लाई कानपुर तक जाती है, हल्दिया पोर्ट तक भी पहुंचाते हैं। हल्दिया में यहाँ पर हमारा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का ये है आईओसी का। देखिए ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, आपकी जानकारी के लिए भी पता होना चाहिए कि ये आईओसी का है। डिगबोई भी जो है आईओसी का है, यानी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का है। जो है ये नुमालीगढ़ जो है वो एनआरएल का है, एनआरएल।
बरौनी भी जो है आईओसी का ही है। तो इस तरह से कुछ मेन मेन आपको पता होनी चाहिए, जैसे डिगबोई किसका है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का है, एनआरएल का है नुमालीगढ़, नूनमती किसका है, तो ये भी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का है। तो इस तरह से आपको प्रमुख प्रमुख पता भी होने चाहिए कि किस कंपनी के हैं। तो इस तरह से आपने क्या देखा, बंगाल जो ये ब्रह्मपुत्र की घाटी है, ब्रह्मपुत्र की घाटी में कौन-कौन से पेट्रोलियम क्षेत्र पाए जाते हैं, वहाँ से तेल गैस की पाइपलाइन कौन सी है और रिफाइनरी कौन-कौन सी वहाँ पर उपस्थित हैं। तो इस क्लास में इतना। अगली वाली क्लास में हम गुजरात और राजस्थान का क्षेत्र देखेंगे। इसको हमने अलग-अलग क्षेत्र में इसलिए बांटा है जानबूझ करके, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन न होने पाए, एक क्षेत्र की चीज़ें एक ही साथ दिमाग में फिट हो जाए। तो मिलते हैं अगली क्लास में, जिसमें हम गुजरात और राजस्थान के क्षेत्र के तेल क्षेत्र भी पढ़ेंगे, वहाँ की रिफाइनरी भी आसपास की देखेंगे और जो गैस पाइपलाइनें हैं, तेल पाइपलाइनें हैं, वो किस प्रकार से बिछी हुई हैं उन पर भी बात करेंगे। मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।